Hello friends, this is Rahul, welcome to JRF Dreamers. So friends, आज के वीडियो में अगेन हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, दैट इज SERVICE QUALITY, जिसमें बेसिकली हम बात करेंगे सर्विस डायमेंशंस की और GAP MODEL की। फ्रेंड्स, अभी तक जितने भी हमें क्वेश्चंस देखने को मिले हैं वो सर्विस डायमेंशंस में से ही देखने को मिले हैं। हालांकि जो GAP MODEL है वो भी सर्विस मार्केटिंग का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इस बार चांस यही है कि हमें GAP MODEL में से क्वेश्चन देखने को मिल जाए। तो हम दोनों ही टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करेंगे आज की वीडियो के अंदर। फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि लास्ट में मैंने आपसे कुछ क्वेश्चंस आस्क कर रखे हैं जिसका आंसर बेसिकली आपको ही देना है। बेसिकली वो एक इवेल्युएशन क्वेश्चन होंगे जिसके बेस पर आप खुद को इवेल्युएट कर सकते हैं कि किस तरह के तो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा एग्जाम के अंदर और आपको टॉपिक अंडरस्टैंड हुआ भी है या नहीं हुआ। ठीक है, जिसके आंसर जो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, तो जाकर टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। सो चलिए टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं। सो चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं SERVICE QUALITY की। तो SERVICE QUALITY में बेसिकली हम ये देखते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन किस तरह सर्विस को डिलीवर कर रही है in comparison to customer expectation. तो अगर जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कस्टमर के एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल कर जाती है या एक्सीड कर जाती है तो कस्टमर जो है उसको अच्छी रेटिंग देता है और कहता है कि जो सर्विस की क्वालिटी है वो कैसी है, बेस्ट है। ऑन द कॉन्ट्रेरी, अगर ऑर्गेनाइजेशन उसकी एक्सपेक्टेशंस को नहीं फुलफिल कर पाती तो कस्टमर्स को लो रेटिंग प्रोवाइड करता है और कहता है कि जो SERVICE QUALITY है वो कैसी है, बेस्ट नहीं है, लो है। ओके, अब एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। फ्रेंड्स, मैंने कल जो है अपने एक फ्रेंड की शादी में जाना था और मुझे आज कटिंग करवानी थी अर्जेंट। तो मैंने एक फ्रेंड से सजेशन लिया कि किससे मैं कटिंग करवाऊं। उसने कहा कि एबीसी सैलून पर चला जा, वो बहुत अच्छी कटिंग करता है। तो जब उसने बहुत अच्छी कहा तो मेरे मन में एक एक्सपेक्टेशन आ गई कि वो जो है अच्छी कटिंग करता होगा। और जब मैं कटिंग करवाने गया, मैंने वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर देखा, मैंने देखा एसी भी है, अच्छी लाइटनिंग्स भी है और उसके पास जो सीजर वगैरह वो भी काफ़ी अच्छी है। एक्सपेक्टेशंस मेरी कैसी होगी, डबल हो गई। लेकिन जब उसने रियलिटी में कटिंग करी तो वो मेरे को बिल्कुल भी मैं सेटिस्फाई नहीं हुआ, तो मेरी एक्सपेक्टेशंस को वो फुलफिल नहीं कर पाया। तो जिससे मैंने कहा कि जो उसकी क्वालिटी है सर्विस की वो एवरेज है या लो है। ओके, तो बेसिकली सारी बात किस चीज़ की थी, एक कस्टमर के एक्सपेक्टेशंस की ही थी। तो अगर ऑर्गेनाइजेशन उस एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल कर जाती है, हम कहेंगे कि क्वालिटी कैसी है, अच्छी है। ऑन द कॉन्ट्रेरी हम कहेंगे कि क्वालिटी कैसी है, लो है या एवरेज है। ओके, एक company with high SERVICE QUALITY offer services that match और एक्सीड्स इज customer expectations. तो अगर जो कंपनी हाई SERVICE QUALITY दे रही है तो वो इसका मतलब क्या है कि वो कस्टमर एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल कर रही है। आप नॉर्मली नोट कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी केस में नोट कर सकते हैं। हम कब कहते हैं कि हाई SERVICE QUALITY वो ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड कर रही है, तो कहीं ना कहीं वो कस्टमर की एक्सपेक्टेशंस को क्या कर रही है, मीटअप कर रही है। चलिए अब हम बात करते हैं dimensions of SERVICE QUALITY। Friends, आप प्रोडक्ट के केस में इजीली वेरीफाई कर सकते हैं कि प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है। जैसे मैंने मान लो ईटेबल प्रोडक्ट है, मैंने टेस्ट करने के बाद बता दिया कि उसकी क्वालिटी कैसी है। यूजेबल प्रोडक्ट है, मैंने 10 दिन उसको यूज़ करा, या मान लो मैंने कोई मोबाइल है, मैंने यूज़ करने के बाद बता दिया कि उसकी क्वालिटी कैसी है, कि सही चल रहा है, अच्छा है, फीचर्स भी अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा है, मैंने बता दिया। लेकिन सर्विस के केस में मैं कैसे बताऊंगा कि उसकी क्वालिटी कैसे है? तो मेरे पास कुछ डायमेंशंस हैं जिसके बेस पर मैं बता सकता हूं कि सर्विस की क्वालिटी कैसी है, इन डायमेंशंस को नोट करने के बाद। ओके, इसमें से काफ़ी बार क्वेश्चन आस्क किया जाता है। हर बार जो अभी तक क्वेश्चन आ रहा है वो डायमेंशंस में से ही आ रहा है। दैट्स वाई टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं रिलायबिलिटी की। अब रिलायबिलिटी का मतलब क्या है? It refers to the organisation ability and consistency. तो ये ऑर्गेनाइजेशन की कंसिस्टेंसी को शो करती है। जैसे कि मान लो हमने केबल ले रखी है जिसमें जो टीवी में केबल अटैच होती है, तो अब क्या है, जो केबल वाला है वो हफ्ते में दो दिन तो केबल देता ही नहीं है, ठीक है, या कभी उसकी कट हो जाती है, मतलब कंसिस्टेंसी नहीं है। जैसे कि दे रहा है आज केबल आ रही है कल नहीं आएगी, ठीक है। तो एक ऑर्गेनाइज जो कस्टमर है वो बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं है उसकी इस एक्टिविटी से कि जो उसकी कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल भी नहीं है। तो हम कहेंगे कि वो जो केबल वाला है, जो एबीसी केबल वाला है, वो बिल्कुल भी रिलायबल नहीं है। तो अगर ऑर्गेनाइजेशन कंसिस्टेंसी है तो कस्टमर क्या होगा, सेटिस्फाई होगा, तो वो क्या कहलाएगा, रिलायबिलिटी। तो केबल वाला क्या है, रिलायबल है। चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट डायमेंशन की, दैट इज एम्पैथी। एम्पैथी क्या है? It is how an organisation deliver its service in a way that makes the company seem empathetic with its customer desires and demands. A company who believes a company truly cares about their well-being is likely to be more loyal to the company. तो कंपनी क्या है, अपना केयरिंग एटीट्यूड शो कर रही है टुवर्ड्स इट्स कस्टमर। कस्टमर के प्रति एक केयरिंग एटीट्यूड शो करना। जैसे कि मान लो कभी आपने होटल में गए हो और आपने रूम बुक करा हो, तो बार बार होटल मैनेजर के जो वहाँ पे सर्वेंट्स होते हैं वो आपसे पूछते हैं कि आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, बार बार आपसे फीडबैक लेते हैं। वो ये शो करना चाहते हैं कि हमको जो है आपकी केयर है, ठीक है। तो वो एक एम्पैथिक एटीट्यूड जो है वो शो कर रहे होते हैं ताकि आप जो है लॉयल रहे उनके प्रति। कल को आप रिकमेंड करो तो उन्हीं का होटल जो है रिकमेंड करो, ठीक है। तो ये क्या है, एक एम्पैथी है। तो इसके से भी क्या है, एक कस्टमर का जो एटीट्यूड होता है वो इफेक्ट होता है। कस्टमर जो है सोचता है कि यार ये तो काफ़ी केयर कर रहे हैं, इनकी जो क्वालिटी है सर्विस की वो क्या है, काफ़ी अच्छी है। तो ये थर्ड डायमेंशन था SERVICE QUALITY का। नेक्स्ट है, चलिए नेक्स्ट डायमेंशन की बात करते हैं, दैट इज रिस्पॉन्सिवनेस। तो responsiveness implies a receiving, assessing and swiftly replying to customer request, feedback, questions and issues. अब जो है, हम मान लो मुझे एक होटल बुक करना था लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि उसमें क्या क्या फैसिलिटी हमें मिलेगी। मैंने वहाँ पे फ़ोन किया और मैंने जानने की कोशिश करी कि क्या क्या फैसिलिटी। उन्होंने पहली बात तो मेरा फ़ोन ही नहीं उठाया। तो जैसे ही उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया मैं समझ गया कि यार इसमें जो है कुछ भी दम नहीं है, बिल्कुल क्वालिटी जो पाएगी लो पाएगी। तो किस तरह एक कंपनी रिएक्ट करती है कस्टमर की कंप्लेंट्स पर, उसके सजेशंस पर, फीडबैक पर, ये भी चीज़ क्या करती है, SERVICE QUALITY का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनती है। यहाँ से भी जो है SERVICE QUALITY को गेस किया जा सकता है। ओके, तो फर्स्ट डायमेंशन हमारा कौन सा था, रिलायबिलिटी। सेकंड कौन सा था, टेंजिबिलिटी। थर्ड था एम्पैथी। फोर्थ था हमारा responsiveness and the last one is assurance. Assurance क्या है?
Is the confidence and trust that customers have in certain organisation. अब कुछ कस्टमर्स का पहले से ही ट्रस्ट होता है, जैसे कि प्रोडक्ट के केस में बात करें, हमें शूज़ चाहिए, रनिंग शूज़ चाहिए, हम कहते हैं कि हमें नाइकी के ही चाहिए। क्यों? क्योंकि मेरा उस ब्रांड के अंदर ट्रस्ट है। सेम केस सर्विस के अंदर भी आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी अगर मुझे सर्विस चाहिए, मान लो मुझे इंश्योरेंस करवाना है, तो मैं कहता हूँ कि एल आई सी ही, एल आई सी से ही करवाना है। क्यों? क्योंकि मेरा उस कंपनी पर क्या है, ट्रस्ट है। तो ये भी जो चीज़ है काफ़ी इंपॉर्टेंट है in case of service quality. तो हमारे फाइव डायमेंशंस हैं जो कि SERVICE QUALITY को डिटरमाइन करते हैं। वो कौन-कौन से हैं जान लीजिए, इंपॉर्टेंट है। Reliability, tangibility, empathy, responsiveness and assurance. तो ये फाइव डायमेंशंस हैं जो कि सर्विस की क्वालिटी को क्या करते हैं, डिटरमाइन करते हैं। होप सो आपको सारे के सारे डायमेंशंस जो हैं क्लियर हो गए होंगे। सो चलिए फ्रेंड्स, अब हम डिस्कस करते हैं gap model of service quality. सबसे इंपॉर्टेंट मॉडल है फ्रेंड्स SERVICE QUALITY का। अब इसमें होता क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन जब सर्विस को डिलीवर करती है टुवर्ड्स कस्टमर, बीच में कई तरह के क्या हो जाता है, गैप क्रिएट हो जाते हैं। जैसे कि मान लो एक ऑर्गेनाइजेशन यही नहीं समझ पा रही कि एक कस्टमर को किस तरह की सर्विस चाहिए, या ऑर्गेनाइजेशन ने ये तो समझ लिया कि सर्विस किस तरह की चाहिए, लेकिन एक्चुअली में जिसने सर्विस प्रोवाइड करानी है कस्टमर को, जो एम्प्लॉय ने करवानी है, उसको यही नहीं पता कि किस तरह हमें सर्विस को प्रोवाइड कराना है। यहाँ पर भी क्या क्रिएट हो जाता है, गैप क्रिएट हो जाता है। इस तरह टोटल फाइव गैप होते हैं, जिसमें से चार गैप जो है ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू क्रिएट किए जाते हैं और एक गैप जो होता है वो कस्टमर के थ्रू क्रिएट किया जाता है। ओके, तो टोटल कितने गैप होते हैं, फाइव गैप होते हैं। उन फाइव के गैप, गैप के बारे में हम डिस्कस करते हैं। चलिए, सबसे पहला गैप जो आता है वो कौन सा होता है, नॉलेज गैप। अब नॉलेज गैप नाम से पता लग रहा है, नॉलेज गैप। एक ऑर्गेनाइजेशन को यही नॉलेज नहीं है कि सामने वाला किस तरह की सर्विस चाहता है, उसने अपनी रिसर्च ही नहीं कर पाया, उसको यही नहीं पता लग पा रहा कि सामने वाला सर्विस चाह किस चीज़ की रहा है। ओके, पढ़ते हैं। The knowledge gap is the difference between the customer expectations of the service and the company provision of the service. कि कस्टमर चाहता क्या है, किस तरह की उसकी एक्सपेक्टेशंस हैं और कंपनी किस तरह की सर्विस प्रोवाइड कराना चाहती है, इसके जो बीच का गैप होता है वो कहलाता है नॉलेज गैप, जिसको हम गैप वन भी कहते हैं। अब इसका रीजन क्या है, ऐसा क्यों? So lack of management and customer interaction. जो मैनेजमेंट है वो कस्टमर से इंटरेक्ट ही नहीं कर पाई, क्योंकि रिसर्च जब हम करते हैं हमें सब कुछ देखना पड़ता है कि कस्टमर किस तरह की सर्विस को चाह रहा है। Lack of communication between service employees and management. Actually में सर्विस कौन प्रोवाइड करता है, हमारे एम्प्लॉयज ही तो प्रोवाइड करते हैं, तो एम्प्लॉयज को ही पता होना चाहिए कि कस्टमर किस तरह की सर्विस को चाह रहा है। इनसफिशिएंट मार्केट रिसर्च, हमने मार्केट रिसर्च ही सही से नहीं करी, तो इसलिए हमें पता ही नहीं लग पा रहा कि जो कस्टमर है वो किस तरह की सर्विस को चाहता है। तो जो डिफरेंस क्रिएट होता है कस्टमर की एक्सपेक्टेशन का और provisions regarding the service of organisation, उस गैप को हम कहते हैं नॉलेज गैप। नेक्स्ट गैप आता है पॉलिसी गैप। अब ऑर्गेनाइजेशन ने ये तो पता कर लिया कि कस्टमर किस तरह की सर्विस को चाह रहा है, लेकिन उसके रिगार्डिंग जो स्टैंडर्ड सेट करने थे वो ढंग से नहीं करे। तो यहाँ पर जो गैप क्रिएट हुआ उसको हम कहते हैं policy gap. So policy gap is the difference between management understanding of the customer need and translation of that understanding into service delivery policy and standard. तो सेकंड गैप में कंपनी ने ये तो अंडरस्टैंड कर लिया कि कस्टमर किस तरह की सर्विस को चाहता है, लेकिन उसके रिगार्डिंग जो स्टैंडर्ड बनाने थे वो सही से नहीं बना पाए। जैसे कि हम मान के चलते हैं एक रेस्टोरेंट है, उसने ये तो समझ लिया कि आज के टाइम का जो कस्टमर है वो टाइमली सर्विस चाहता है, उसको टाइम पे ऑर्डर फुलफिल होना चाहिए। लेकिन उसने क्या करा, उसने इतने एम्प्लॉयज ही अपने ऑर्गेनाइजेशन में नहीं रखे ताकि वो क्या कर सके, टाइम पे सर्विस को डिलीवर कर सके, टाइम पे ऑर्डर को फुलफिल कर सके। उसके पास इतने एम्प्लॉयज ही नहीं है, इतने वेटर्स ही नहीं है। तो यहाँ पर क्या क्रिएट हो गया, एक गैप क्रिएट हो गया। उसको ये तो पता था कि आज के टाइम का कस्टमर टाइम पे ऑर्डर चाहता है, लेकिन उसने इस चीज़ को फुलफिल ही नहीं कर पाया, इतने अपने पास वेटर ही नहीं रख पाया जिससे जो ऑर्डर है वो फुलफिल हो जाए। तो ये कौन सा गैप था, ये था पॉलिसी गैप। अब इसका रीज़न क्या है, lack of customer service standards और पुअरली डिफाइंड सर्विस लेवल। हमारे जो लेवल है सर्विस के वही क्या है, पुअरली डिफाइंड है। नेक्स्ट गैप आता है डिलीवरी गैप। अब जो गैप होगा, कस्टमर ऑर्गेनाइजेशन ने ये तो एनालाइज कर लिया कि कस्टमर किस तरह की सर्विस चाहता है, उसने स्टैंडर्ड भी सही सेट सेट कर लिया, सब कुछ सही सेट कर लिया, लेकिन जब एक्चुअल डिलीवरी की बारी आई वो सही से नहीं हो पाई। अब एक्चुअल डिलीवरी कौन करेगा, एम्प्लॉय ही तो करेगा। तो यहाँ पर जो मिस्टेक हुई किससे हुई, एम्प्लॉय से हुई। So difference between service delivery policies and standard and the actual delivery of the service. So उस गैप को हम क्या कहेंगे, डिलीवरी गैप कहेंगे। अब इस गैप के होने का क्या कारण है, डेफिशिएंसीज ह्यूमन रिसोर्स पॉलिसी। तो जो हमारी ह्यूमन रिसोर्स पॉलिसी थी, जो हमने हायर करने थे एम्प्लॉयज़ को, वही हमने सही से नहीं कर पाए। Failure to match supply of demand, employees lack of knowledge of the product. जो एम्प्लॉयज़ थे जो हमारी सर्विस को डिलीवर कर रहे थे उनको सही से नॉलेज ही नहीं थी हमारे प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। नेक्स्ट गैप है कम्युनिकेशन गैप। अब आपको पता है कि आजकल हर एक जो ऑर्गेनाइजेशन है वो एडवर्टाइजमेंट करती है। अब एडवर्टाइजमेंट में बढ़ा चढ़ा कर दिखाती है, हमारी कंपनी तो आपको टाइमली क्लेम भी दे देगी, अगर आप इंश्योरेंस करवाओगे तो क्लेम टाइम पे मिल जाएगा, ये वो। तो आपने एडवर्टाइजमेंट तो ओवर कर दी, सामने वाले को बता तो बहुत कुछ दिया, लेकिन जब एक्चुअल डिलीवरी की बारी आई तब आप कुछ नहीं कर पाए, इतने उनको जो आपने बताया वो सब कुछ फुलफिल नहीं कर पाए। तो आपने ओवर जो है एक्सपेक्टेशंस क्रिएट कर दी कस्टमर के माइंड में और उस एक्सपेक्टेशंस को आप फुलफिल नहीं कर पाए। यहाँ पर जो गैप क्रिएट हुआ वो कौन सा गैप था, कम्युनिकेशन गैप था। So the communication gap is a gap between what get promise to customer through advertisement and what get delivered. आप प्रॉमिस क्या कर रहे हो और आप एक्चुअली में प्रोवाइड क्या कर रहे हो, उसके बीच का जो गैप था वो कौन सा था, हमारा कम्युनिकेशन गैप था। अगेन इसके रीजन क्या है हमारे, सबसे पहला है ओवर प्रॉमिसिंग, आपने ओवर प्रॉमिस कर दिया। सेकंड कौन सा है, insufficient communication between the Operations and the advertisement team. Next gap आता है customer गैप। अब जो चार गैप थे वो किसके रिलेटेड थे? ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड थे। अब जो लास्ट गैप है वो किससे है? customer से। अब एक customer को खुद ही नहीं पता होता, वो बेचारा इतना कंफ्यूज होता है कि उसको यही नहीं पता कि उसको किस तरह की सर्विस चाहिए, क्योंकि उसकी एक्सपेक्टेशंस कुछ और होती हैं, उसकी परसेप्शन कुछ और होती है। आपको पता है कि हमारी परसेप्शन और हमारी एक्सपेक्टेशंस में डिफरेंस है। हम किसी चीज़ के रिगार्डिंग सोचते तो कुछ और हैं और चाहते कुछ और हैं। तो यहाँ पर बेचारा customer ही कंफ्यूज रहता है। तो customer की वजह से जो गैप क्रिएट होता है उसको हम कहते हैं द customer गैप। ओके, तो यहाँ पर जो गलती आएगी वो किसकी आएगी? customer की ही आएगी। बेचारा कंफ्यूज रहता है, क्या करें। ओके, अब कुछ क्वेश्चंस आपके लिए, क्या आपने अंडरस्टैंड करा, यहाँ से पता लग जाएगा। Rahul had booked a room in a 5 star hotel. After he checked in at his hotel room he was angry on finding that his bedsheet was filthy. Which dimension of service quality was poorly reflected? तो उसने देखा जब Rahul ने एक 5 स्टार होटल रूम बुक करा, अब 5 स्टार था तो भैया एक्सपेक्टेशन तो ज़्यादा होगी। उसने देखा जब रूम में गया तो जो चादर थी वो बिखरी हुई थी, ठीक है। तो बताइए यहाँ पर जो कौन सा डायमेंशन है वो पुअरली रिफ्लेक्टेड है? A tangibles, B reliability, C responsiveness, D empathy. Next है, if the time taken to respond to customer complaint is less, which dimension of service quality is strongly promoted? Promoted? A responsiveness, B ethics, C empathy, D durability. Next है, which of the following is a dimension of service quality? A durability, B serviceability, C conformance, D consistency. तो फ्रेंड्स यही कुछ क्वेश्चन थे हमारे। इसका जो आंसर है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। और फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप NTA UGC NET COMMERCE की प्रिपरेशन कर रहे हैं। Thank you friends for watching.